सूपर पावर, चमतकार ये सारी चीज़े मुवी में ही होती है I know कि आपने टाइटल और फोटो देखकर ही क्लिक किया होगा ये जानने के लिए कि क्या सच में आपके पास भी है सूपर पावर अगर मैं बोलूँ हाँ आपके पास भी है सूपर पावर तो आपको कैसा लगेगा बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि हर एक अनसान चाहता है कि उसके पास भी एक सूपर पावर हो और वो बहुत सारी चीज़े कर पाए लेकिन फर्स्ट अफॉल आपको ये बता दू कि जिन लोगों को प्रैक्टिकल चीज़ों में इंट्रेस्ट नहीं है जिनको सिर्फ और सिर्फ बच्चा बना रहना ही पसंद है तो वो इस वीडियो को अभी छोड़ सकते है because मैं जो बात करने वाला हूँ वो थोड़ा प्रैक्टिकल स्टोचने पर ही आप समझ पाएंगे क्योंकि रियल लाइफ में चमतकार नहीं होते आपको चमतकार करने होते हैं और जिन लोगों को समझ नहीं आए वो जाकर पौगो देख सकते हैं actually 90% लोग ये सोच कराएं होंगे कि उनमें कोई सूपर मैन या फिर स्पाइडर मैन या फिर आईरन मैन जैसी कोई सूपर पावर होगी जो आज उनको ये वीडियो देखने के बाद पता सलजाएगी तो I am so sorry for that अब गलत जगा पर हो हाँ यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ सूपर पावर की लेकिन वो सूपर पावर हर एक इनसान के पास होता है येस आपने सही सुना आपके पास भी वो सूपर पावर है लेकिन आप उसे यूज ही नहीं कर पा रहें you know what क्यों यूज नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हम ये समझते है कि कहीं से कोई चमतकार हो जाएगा और ये काम अचानक से हो जाएगा लाइक एक छड़ी गुमाई और काम हो गया और या तो फिर ऐसा सोचते है कि कोई और आएगा कोई हीरो आएगा और आप जो बोलोगे वो हो जाएगा और इससे ये साबित होता है कि आप एक आलसी इंसान बन चुके हो बस इसी लिए तुमारे पास जो सूपर पावर है उसे तुम यूज नहीं कर पा रहे हो वैसे चमतकार हर कोई कर सकता है वो वाला नहीं जो टीवी या फिर यूटूब या फिर बाहर आपको दिखाये जाता है वो चमतकार जो रियल लाइफ में होता है वो आप भी कर सकते हैं बस आपको आपकी सूपर पावर को सोच समझ कर इस्तमाल करना होगा तभी आप चमतकार कर पाएंगे आप चाहेंगे तो सारी चीज़े बदल पाएंगे विल पावर नाम सुना है ना कभी दर्ड इच्छा सकती इसी को हम इनसान का सूपर पावर बोल सकते हैं आपकी विल पावर ही आपके लिए एक सूपर पावर का काम करती है ये सूपर पावर किसी भी इंसान के जिन्दगी बदल सकती है, किसी भी इंसान को आगे बढ़ने पर मजबूर कर सकती है, किसी भी इंसान को सफल होने के लिए पागल कर सकती है, और किसी भी गरीब इंसान को वो अमीर बना सकती है, बस आपको इस सूपर पावर को यूज़ क की ताकत होनी चाहिए, जो आप सोचते हैं, उस पर action लेने के लिए आपके अंदर जुनून होना चाहिए, वैसे हमारी daily life में जो चमतकार होते हैं, वो किसकी बदोलत होते हैं, सोच कर देखो, willpower, मतलब कि इच्छा सक्ती से ही ये सारी चीज़े possible होती है, and one more thing, कि मैं जो भी daily life में होता है, जो भी हो रहा है, उसी को किसी चमतकार से कम नहीं मानता, like ये आगे बढ़ने की भूख, कुछ बड़ा करने का होसला, कुछ लोगों को नया देने का जुनून, कुछ बन कर दिखाने का जज़बा, ये सारी चीज़े किसी चमतकार से कम थोड़ी नहाएं, और कर पाएंगे, लेकिन जैसे ही आपको आपकी जरूरत, मतलब कि उसकी value समझाती है, तो कैसे एक चमतकार के जैसे होने लगता है, और वो चीज़ करने के लिए आप ready हो जाते हों, उस समय ये नहीं देखते कि क्या फाइदा होगा, कैसे होगा, या फिर आप कैसे करेंगे, ब आप सोच रहे थे कि नहीं होगी, वो कैसे हो गई, पता ही ये सारी चीज़े सिर्फ और सिर्फ willpower से होती है, और यहाँ पर एक ही त्योरी निकल के आती है, कि आपकी इच्छा सकती किसी भी चीज़ को करने के लिए जादा से जादा होनी चाहिए, तब ही आप वो चीज़ क बस आपने अपने दिमाग में डर बना कर रखा है, इसलिए आपको थोड़ा सा हाड लगता है, एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, एडिया लग जाएगा कि exactly मैं क्या कहना चाहता हूँ, एक छोटा सा परिवार था, पती, पतनी और उनका एक बेटा गाउं में रहते थे, पतनी थोड़ी सी डर पोक थी, वो हर छोटी छोटी चीजों से डर जाती थी, लेकिन एक दिन वो अपने पती के साथ खेट में काम कर रही थी, अचानक उसके घर पर आग लग गई, तब ही उसको खयाल आया कि उसका बेटा घर में ही है, और वो दोड़ती हुई उसके घर पर पहुँच गई, और वो बिना इधर उदर देखे, घर के अंदर चली गई अपने बेटे को बचाने के लिए, सब ने सोचा कि इतनी तेज आग है, अब उसका बहार आना बहुत ही मुश्किल है, तब ही सब देख कर हैरान हो जाते हैं, कि वो अपने बेटे के साथ बहार जोस्त्री जब जरा सा रोटी बनाने में हाथ जल जाता था, वो जलन को बहुत तकलीफ देती है, ऐसा कहकर ड़ जाती थी, वो ही आज अपने बेटे को बचाने के लिए जलते हुए घर में जाकर उसको बचा कर लाई, और इसको हम चमतकार नहीं कहेंगे, तो क्या कहेंगे तो भी फ्रेंक, अंदस्रद्धा में मत पढ़िये, अपने आप पर भरोसा करिये, अपनी इच्छा सक्ती पर भरोसा कीजिए, यूमन माइन का पावर, जो बहुत ही बड़े बड़े चमतकार कर सकता है, आप भी उस चमतकार को कर सकते हैं, बस चमतकार करने के लिए जरूर कर दे, ऐसे वाले गोल होने चाहिए, तभी आपका सूपर पावर आपको काम आएगा, एक रॉकेट में जब आग लगी होती है, तो वो अपने डेस्टिनेशन पर जाकर ही रुखता है, वैसा अपना गोल बनाओ, और वैसे ही हम कोई बड़ा एम अपने सामने रखते हैं, तो हमारे काम करने की ताकत कई गुना ज़ादा बढ़ जाती है, आप जैसा सोचोगे, वैसा आप बनते जाओगे, इसलिए अपने आपको एक बहतर इंसान समझो, अपनी ताकत को समझो, आपके अंदर की सूपर पावर को समझो, आपकी इच्छा सक्ती को समझो, आप और आप एक सूपर हीरो है, ये भी समझो, आप एक सूपर हीरो है और आपके अंदर वो पावर है, जिससे आप जो चाहे वो कर सकते हो, तुमारे अंदर सूपर पावर है, अगर चाहो तो सब कुछ आसान हो सकता है, तुम चाहो तो सब कुछ पा सकते हो, बस अपनी पर भरोसा रखो अगर तुम चाहो तो दुनिया जीत सकते हो So that's it best of luck आपके सपने और आपकी जिन्दकी के लिए और अगर आपको मेरी बाते पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजी और सेर कीजी अपने दोस्तों के साथ जिससे किसी और की जिन्दकी भी बदल पाए और कॉमेंट में जरूर लिखे कि आपने आज क्या सीखा And this is Neeraj Patel, stay inspired and stay fearless